नमस्कार मैं हूँ स्वरभ दिवेदी और आप देख रहे हैं दीललनटॉप.com के पॉलिटिकल किस्वों की खास सीरीज मुख्यमंत्री जिसमें हम बात कर रहे हैं गुजरात के मुख्यमंत्रियों के बारे में और इस एपिसोड में चिमन भाई पटेल के दोबारा मुख्यमं मुख्यमंत्री बनने की कहानी दिसंबर 1989 केंद्र में विश्वनात प्रताप सिंग के नेत्रत्त में रास्ट्री मोर्चा की सरकार बन गई थी जिसे वाम मोर्चा और भारती जनता पार्टी का समर्थन हासिल था कुछी महिनों के बाद गुजरात में विधान सभा के चुना होने थे वहाँ पर जनतादल की कमान चिमन भाई पटेल के हातों में थी उन्हें पूरा भरोसा था कि कॉंग्रेस की हार की सूरत में वहीं दुबारा मुख्यमंत्री बनेंगे मगर तभी उनके पास खबर आई कि एमर्जेंसी के दौर में गुजरात के लोक्तुरिय मुख्यमंत्री रहे बाबु जस भाई पटेल राजनीति में लौट रहे हैं बाबु जस भाई पटेल ने एक गैर राजनीतिक संग्ठन बनाया था जिसका नाम था लोग स्वराज संग्ठन मंच और अब इस तरह की खबरें आ रही थी चिमन भाई के अंदेशे को पुष्टी मिली उनी की पार्टी के महासचेव प्रवीन सिंग जडेजा के इस बयान से बाबु भाई अपने लोकतांत्रिक मूलियों के लिए जाने जाते हैं बीपी सिंग की कमान में पार्टी साफ छवी के लोगों को तवज्यो देने जा रही है अगर वो हमारी पार्टी से जुड़ते हैं तो यह हमारे लिए गर्व की बात होगी चिमन भाई पटेल को 1974 में गुजरात नवनिर्मान अंदोलन के चलते कुर्सी छोड़नी पड़ी थी 16 बरस के बाद ये अवसर आ रहा था जब उन्हें कुर्सी अपनी पहुँच में नजर आ रही थी लेकिन उन्हें ये भी पता था कि अगर उन्होंने समय रहते दाव नहीं चला तो कुर्सी बाबू जस भाई पटेल की तरफ जा सकती है ऐसे में उन्होंने कॉंग्रेस के बागियों से संपर्क किया कुछ महीने बाकी थे चुकि केंद्र में कॉंग्रेस हार चुकी थी तो कॉंग्रेस के गुजरात खेमे में भी भगदर जैसा माहौल नजर आ रहा था फिर चिमन भाई पटेल ने ये खबर लीक करवा दी दिल्ली में बैठे जनता दल के नेताओं और प्रधानमंत्री विशुनात प्रताप सिंग को जब इसके बारे में पता चला तो उनके कान खड़े हो गए उन्हें इस बात का इल्हाम था कि कितनी भी कॉंग्रेस विरोधी लहर हो चिमन भाई पटेल के बगेर जनता दल गुजरात में चुनावी जीत हासिल नहीं कर सकता और ऐसे में फैसला किया गया तमाम पसंद और नापसंद के बावजूद कि चिमन पटेल को फ्री हेंड दिया जाए और बाबु जस भाई पटेल जनता दल में आते आते रह गए इधर एक और राजनितिक पार्टी थी जो गुजरात में सत्ता में आने के लिए दर्शकों से संघर्श कर रही थी भारती जनता पार्टी भाजपा ने भी बाबु जजबाई पटेल को अपने खेमे में लाने की कोशिश की लेकिन बाबु पटेल को पता था कि ये सियासत है यहाँ पर इतनी जल्दी अपने उपर एक रंग नहीं चढ़ने देना चाहिए ऐसे में उन्होंने भाजपा के प्रस्ताव को भी विनम्रता पूर्वक मना कर दिया मोर्भी से निर्दली चुनाव लड़े जन्तादल और भाजपा दोनों नहीं उनके खिलाफ कैंडिडेट खड़े नहीं किये और वो आराम से चुनाव जीत कए चुनाओ गुजरात के विधान सभा चुनाओ क्या थे उसके नतीजे उस बरस फरवरी 1990 में गुजरात विधान सभा के नतीजे आए चिमन भाई के नित्रत्य में जन्ता दल को 70 सीटे मिली भारती जन्ता पार्टी को 66 सीटें कॉंग्रेस अपने थ्यास में सबसे कम 33 सीटों पर जाकर सिमट गई बाबु भाई पटेल समेत 12 निर्दली भी नई विधान सभा का हिस्सा बने फरवरी के आखरी सब्ता में एहमदाबाद में दो लोग अपने अपने कमरों में बैठे चिठ्थियां लिक रहे थे पहले बाबु भाई पटेल जिन्होंने चिमन भाई पटेल और केशु भाई पटेल यानि कि जनता दल और भाजपा के नेताओं को चिठ्थी लखी और अपने लिए समर्थन मांगा बीजेपी इसके लिए तैयार हो गई बाबु भाई पटेल ने अमर्जनसी के दौर में इंदरा विरोधी खेमे की बहुत मदद की थी इमांदार छवी थी उनकी बीजेपी को ये भी पता था कि वो अपने दम पर सत्ता में नहीं आ सकते दूसरा बीजेपी चिमन भाई पटेल के साथ नजर नहीं आना चाहते थी अपने तमाम कॉंग्रिस विरोध के बावजूद जब बाबु भाई पटेल की चिट्थी चिमन भाई पटेल के पास पहुँची तो वो आगभूला हो गए उन्होंने कहा कि आप निर्दली विधायक हैं मैं सबसे बड़ी पार्टी के विधायक दल करनेता हूँ और आपको कोई नैतिक आधार नहीं बनता मुझसे समर्थन मांगने का सरकार बनाने का दावा तो हमारा ही होगा लेकिन चिमन भाई पाटेल को सरकार बनाने के लिए निर्दलीयों के अलावा भाजपा के समर्थन की भी दरकार थी बैक रूम बाचीत होने लगी पर इस बाचीत में एक दिक्कत आ रही थी अटल बिहारी बाचपी ने गुझरात में चुनाव प्रचार के दौरान एक चर्चित भाषण में चिमन भाई पाटेल को दुर्योधन करार दिया था अटल के नेत्रत वाला खेमा इस चुनावी गठबंदन से जो चुनाओ के बाद हो रहा था बहुत सहज नहीं था अब ऐसे में चिमन भाई पटेल क्या करते हैं? हमें राजनीतिक चिंतक प्रिकाश जे शाह का एक कतन याद आ रहा है वो कहते थे कि चिमन भाई पटेल की कोई पार्टी का विचारधारा नहीं है एक ही विचारधारा है कि कैसे सत्ता में आया और बना रहा जाए ऐसे में चिमन भाई पटेल ने बीजेपी के नेताओं के प्रती बहुत सो हाद्र पून व्यवार करना शुरू किया उनकी लगबग हर मांग को मानने के लिए तैयार हो गए और तब बीजेपी को मौका नजर आया मौका क्या? मौका ये कि कॉंग्रेस में और गुजराध की सियासत में 1980 के बाद माधव सिंग सोलंकी और अमर सिंग चौधरी का दौर चला था माधव सिंग सोलंकी का जो चुनावी फॉर्मूला था उसमें गुजरात की सबसे प्रभावशाली जातियों में से एक पटेल जाती को पूरी तरह दरकिनार कर दिया गया था खाम का समी करन दिया गया था चत्री हरजयन आदिवासी और मुस्लिम और इनी के साहरे कॉंग्रेस जीत रही थी इनके लिए आरक्षम की विवस्था को लेकर पाटिदारों ने पटेलों ने जोड़दार अंदोलन भी किया था उस पर नहले पर देहला जड़ते हुए महादव सिंसोलंकी ने जब 1985 में सरकार बनाई तो एक भी पटेल को अपने मंत्रि मंडल में नहीं लिया उसके बाद अमर सिंग चौधरी आये लेकिन सरकार का स्टेंड कमोवेश वही बना रहा भाजपा को लगा कि ये एक अच्छा मौका है पटेल बिरादरी के बीच अपनी पकड़ को और मजबूत करने का चेमन भाई पटेल जो खुद उसी बरादरी से आते थे उनको भी क्या इतराज होता और ऐसे में केशु भाई पटेल को जो लंबे समय तक नेता प्रतिपक्ष रहे थे उप मुख्य मंतरी बनाया जाना तैह हुआ इसके अलावा भारती जंता पार्टी के कई वरिष्ट विधायकों को कैबिनिट मंतरी बनाया जाने पर भी सहमती हुई इस पर भी बात हुई कि किस तरह संग से जुड़े लोगों को कई कॉर्पोरेशन में समायोजित किया जाएगा और इस तरह से चिमन भाई पटेल 16 बरस के बाद दोबारा मुख्य मंतरी बनने में सफल हुए ये कहानी दिल्चस्प है चिमन भाई पटेल किसी राजनीतिक विरासत को लेकर आगे नहीं बढ़े थे सडकों पर चपलें गिसी थी उन्होंने उनके पैदाईश 3 जून 1929 की गाउं चिक्रोदा वलोदरा की शंखेडा तैसील में कॉलेज की दिनों में पॉलिटिक्स में उतर आए 1950 में वलोदरा की महराजा सायाजी राव युनिवस्टी के प्रेसिडेंट चुने गए फिर 1967 में उने शंखेडा से कॉंग्रिस का टिकट मिला जीते तो हितेंद्र दिसाई की सरकार में मंतरी बने फिर घंश्याम ओजा की सरकार में भी और घंश्याम ओजा की रुखसती करवाने के बाद वो खुद मुख्य मंतरी की कुर्सी पर बैठे मगर एक साल बीतते न बीतते उनका बुरा दोर आया मेंगाई बढ़ी आंदोलन बढ़ा और उन्हें मुख्य मंतरी के पत से हटा दिया गया फिर उन्होंने कॉंग्रेस छोड़ दी और किसान मजदूर लोग पक्ष के नाम से पार्टी बनाई एमर्जनसी का दौर बीतने के बाद जनता मोर्चा में शामिल हुए हास्यास्पद है ना कि जिस जनता मोर्चा ने भरष्टाचार के मुद्दे पर शुरुआती दौर में उनका विरोध किया था तब अलग अलग खे में थे उसी मोर्चे में चिमन भाई पटेल जाकर शामिल हो गए थे चिमन भाई पटेल को राजनीतिक तापमान भापना खूब अच्छे से आता था और यही उनकी चुनावी सफलता की राजनीतिक सफलता की सबसे बड़ी कुंजी थी इसी लिए जब सरकार बनाने के 6-7 महिने बाद उन्होंने देखा कि केंदर की वीपी सिंग सरकार डावा डोल हो रही है तो उन्होंने रातो रात निष्ठा बदल ली सब को पता है कि विशुनाद प्रताप सिंग की सरकार कैसे गिरी अगस्त में उन्होंने अपने विरोधियों को ठिकाने लगाने के लिए मंडल कमीशन की सिफ आर्शें लागू करने का एलान किया मंडल के काउंटर में भारती जनता पार्टी कमंडल लेकर आई लाल कृष्ण आडवानी जो भारती जनता पार्टी के राष्टी अध्यक्षते उन्होंने सोमनाथ से रथयात्रा निकालनी शुरू की वीपी सिंग के कहने पर लालू पिसाद यादाव ने बिहार में उनको गिरफतार किया और उसके बाद सरकार से समर्थन वापस ले लिया गया इसके बाद जनता दल का एक धड़ा तूटा और चंदर शेखर के नेत्रत तुम्हें सरकार बनाने का दावा पेश किया और इस दावे को मजबूती मिल रही थी कॉंग्रेस के समर्थन से जो 1989 में हार के बावजूद सबसे बड़ा दल था और उसके 197 सांसत थे चिमन भाई पटेल के साथ भी यही दिक्कत थी जैसे केंडर में राश्ट्री मोर्चा की सरकार बीज़ापी के सयोग से चल रही थी 23 अक्टूबर को आडवानी की गिरफतारी का प्रक्रान हुआ समर्थन वापसी हुई और 23 अक्टूबर की शाम को ही जन्ता दल के महासचेव एसार बूमबई ने चिमन भाई पटेल को ये निर्देश दिया कि भाजपा के सभी कैबिनिट मंत्रियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए चिमन भाई पटेल ने उन्हें बाहर का रास्ता तो दिखा दिया लेकिन वो वीपी सिंग की तरह अपनी सरकार की कुर्बानी नहीं देना चाहते थे और केंद्र में उनके नए नेता चंदरशेखर इससे पहले की कॉंग्रेस के साथ मानवाली करके अपनी सत्तम अजबूत कर पाते चिमन भाई पटेल ने स्थानी नेतरत्यों के साथ समझोता करने की तैयारियां शुरू कर दी और जब उन्होंने पाया की स्थानी नेतरत्यों के सामने उनकी डाल नहीं गल रही तो उन्होंने कॉंग्रेस के पुराने मित्रों को याद किया जिनका ठिया दिली में था और राजीव गांथी तक पहुँचने में सफल रहे और समर्थन हासिल किया चंदरशेखर को उन्होंने बदले में क्या दिया कि आला कमान मान जाए उनके इस फैसले के लिए जो जनतादल के गुजरात से तीन सांसत थे वो वीपी सिंग का खेमा छोड़कर चंदरशेखर के खेमे में चले गए और फिर एक नवंबर को कॉंग्रेस के 33 विधायकों की मदद से चिमन भाई पटेल ने नए सिरे से विधान सभा में अपना बहुमत साबित कर दिया लेकिन चिमन भाई पटेल का एक सियासी पैतरा अभी सामने आना बाकी था दिल्ली में चंदरशेखर और राजीवगांधी की दोस्ती ठीक नहीं चल रही थी आपस में तनाव वाद विवाद और ऐसे में 6 मार्च 1991 में राजीवगांधी को चौकाते हुए लोग सभा में चंदरशेखर ने स्तीफे का एलान कर दिया चिमन भाई पतेल के सामने फिर से धर्म संकत और इसका निवारण उन्होंने खालिस चिमन भाई पतेल लहजे में किया हला कि सियासत के पुराने जानकार इसको भजनलाल फॉरमूला भी कहते हैं चांचट विधायकों समेट चिमन भाई पटेल कॉंग्रिस में शामिल हो गए और उनकी सरकार फिर से बच गई कॉंग्रिस के स्थानी नित्रत्त ने इस पाला बदल का फिर से विरोध किया लेकिन उनकी नहीं सुनी गई बोफोस स्केंडल में नाम आने के चलते माधव सिंग सोलंग की हाशिये पर थे अमर सिंग चौधरी विधान सभा का चुनाव हार चुके थे और उप्चुनाव की राह देख रहे थे हितेंद्र देशाई की राजनीतिक पासंगिक्ता कम असकम उस वक्त के राजनीतिक मैनेजरों की नजर में खत्म हो चुकी थी ऐसे में कॉंग्रेस के विरोध पर राजीव गांधी ने ध्यान नहीं दिया मुझे पुराने दुनों का एक किस्सा याद आ रहा जो मैगजीन में पढ़ा था कि चिमन भाई पटेल चंद्रशेखर के स्तीफे से पहले जब दिल्ली जाते थे तो बड़ा रोचक मामला होता था कि सुबह तो वो चंद्रशेखर के सामने जाकर अपनी वफादारी की कसमे खाते थे और साम को कॉंग्रेस के नेताओं के घरों से या दफ्तरों से निकलते हुए पाए जाते थे और लुटियंस दिल्ली के जो मीडिया वाले थे वो इस पर कूप चटकारे लेकर किस से सुन आया करते थे शायर चिमन भाई को अंदाजा हो गया था कि देड़ सवेर उन्हें कॉंग्रेस में लोटना होगा उधर गुजरात के कॉंग्रेस ही चिमन भाई के लोटने से खुश नहीं थे जैसा मैंने पहले बताया और इसका नतीजा क्या रहा इसका नतीजा ये रहा कि जब गुजरात में 1991 की लोगस्वा चुनाओ के नतीजे आये तो कॉंग्रेस सिर्फ पांच सीटों पर सिमट गई और भारती जनता पार्टी को 20 सीटें हासिल हुई फिर से कॉंग्रेस जॉइन करते वक्त चिमन भाई पटेल ने एक प्रेस कॉंफरेंस में कहा था मैं हर हाल मैं अपने पांच साल का कारेकाल पूरा करूंगा लेकिन नियति को ये मन्जूर नहीं था 17 फरवरी 1994 को हाट अटेक के चलते उनकी मौत हो गई ये चिमन भाई पटेल की कहानी है जिसका आज भी ना सिर्फ गुजरात बलकि पूरे देश में जब तब जिक्र होता रहता है कोई उन्हें इंडस्ट्रियल पॉल्सी के लिए याद रखता है तो कोई भरष्टाचार के इलजामों के लिए कोई दल बदल के लिए तो कोई रात और रात निश्टा बदलने के बावजूद अपनी राजनीतिक प्रासंगिक्ता बचाए रखने के लिए राजनीतिके किस्सों की ये सीरीज जिसका नाम है मुख्यमंत्री जिसे आप देख रहे हैं दिललनटॉप.com पर यूहीं बदस्तूर जारी रहेगी अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें दोस्तों को इस सीरीज के बारे में बताएं और कमेंट बॉक्स में अपनी राय से अफगत करवाएं अगर आप यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हैं तो दिललनटॉप के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन यानि कि जो घंटी का आइकन बना रहता है चिन बना रहता है उसको भी हॉले से छूदें ताकि जैसे ही मुख्यमंतरी का कोई एपिसोड अपलोड हो या कोई और पॉलिटिकल किस्सा आपको फॉरण से खबर हो जाए दिललन टॉप के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें